प्यारे बच्चों, आज हम एक नए टॉपिक के साथ आए हैं और हमारा टॉपिक है इंडिकेटर्स या acid baseindicators. कैसे डिफाइन करेंगे इसको? An indicator tells us whether the substance we are testing is an acid or a base by change in its colour. इसका मतलब ये हुआ कि इंडिकेटर वो सब्सटेंस होते हैं जो हमें ये बताते हैं कि ये चीज़ एसिड है या ये चीज़ बेस है। सिंपली इस तरह समझ सकते हैं कि एसिड और बेस की पहचान करने के लिए हम जो चीज़ें यूज करते हैं उन चीज़ों को कहते हैं इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स हमें ये बताएगा कि ये सॉल्यूशन एसिडिक है या ये सॉल्यूशन बेसिक है। हमारे पास मुख्य तीन इंडिकेटर्स हैं जो लैब में यूज किए जाते हैं। पहला है litmus, दूसरा है methylorange और तीसरा है phenolphthalein. ये litmus दो फॉर्म्स में लैब में उपलब्ध रहता है, ब्लू litmus पेपर और रेड litmus पेपर। हमने यहाँ पे इन लिट, इन इंडिकेटर्स को समझने के लिए एक टेबल ड्रॉ कर रखी है। इसमें पहला कॉलम है इंडिकेटर, दूसरा है कलर इन एसिड और दूसरा तीसरा कॉलम है कलर इन बेस। इसको समझने की कोशिश करेंगे। litmus पहला इंडिकेटर, यह दो फॉर्म्स में होता है, रेड litmus पेपर और ब्लू litmus पेपर। तो यहाँ पे ये समझिए, जब ब्लू litmus पेपर को एसिड में डिप किया जाएगा तो वो टर्न हो जाएगा रेड में, और जब रेड litmus पेपर को बेस में डिप किया जाएगा वह होगा blue. The colour of blue litmus paper in acid is red and the colour of red litmus paper in base is blue. हमारे पास दो सॉल्यूशन हैं और हमारे पास litmus पेपर हैं। यदि हम ब्लू litmus पेपर को सॉल्यूशन में डिप कर रहे हैं और वो यदि टर्न होके रेड बन रहा है तो वो सॉल्यूशन है एसिड। सेकंड है हमारे पास methylorange. The colour of methylorange in acid is pinkish red and the colour of methylorange in base is yellow. इसका मतलब ये हुआ कि यदि हम methylorange को किसी सॉल्यूशन में डाल रहे हैं और methylorange का कलर पिंकिश रेड हो गया तो वो सॉल्यूशन है आपका एसिड। और यदि methylorange को किसी सॉल्यूशन में डाल रहे हैं और methylorange का कलर यदि येलो हो गया तो वो सॉल्यूशन है बेस।
तीसरा है हमारे पास phenolphthalein. The colour of phenolphthalein in acid is colourless and the colour of phenolphthalein in base is pink. किसी सॉल्यूशन में हमने phenolphthalein को डाला और वो phenolphthalein कलरलेस हो गया तो वो है एसिड, सॉल्यूशन है एसिड। यदि हमने phenolphthalein को किसी सॉल्यूशन में डाला और phenolphthalein का कलर पिंक हो गया तो वो सॉल्यूशन है बेस। इतना समझना है आपको। एक बात और समझनी है आपको, litmus solution is a purple dye which is extracted from lichen, a plant belonging to division Thallophyta, and when litmus solution is neither acidic nor basic, its color is purple. इस वाले टॉपिक में हमने कुछ और चीज़ें समझनी है। पहला natural indicators. इसमें हमने कुछ natural indicators के नाम दे रखे हैं। पहला है litmus, दूसरा है रेड कैबेज लीव्स, तीसरा है टर्मरिक और फोर्थ है petals of flowers such as hydrangea, petunia, geranium. इसके बाद और चीज़ें सीखनी है सिंथेटिक indicators. उसमें पहला है methylorange और दूसरा है phenolphthalein. और एक इम्पॉर्टेंट इंडिकेटर है हमारे पास olfactory indicators. कैसे डिफाइन करेंगे इसको? Those substances whose smell changes in acidic और बेसिक सॉल्यूशन। और olfactory indicators हैं हमारे पास अनियन और वेनिला। थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए, एक सॉल्यूशन है हमारे पास और एक अनियन का टुकड़ा है और उस टुकड़े के बेस पे हमने उस सॉल्यूशन को बताना है कि वो एसिड है या बेस। तो उस अनियन के टुकड़े को सॉल्यूशन में डिप करेंगे, यदि अनियन की स्मेल वैसी की वैसी रहती है तो वह सॉल्यूशन है acid. In acid smell remain unchanged. और कोई सॉल्यूशन है उसमें हमें हमने अनियन का टुकड़ा डिप किया और उस अनियन की स्मेल डिस्ट्रॉय हो गई तो वो सॉल्यूशन है जिसमें हमने डिप किया वो है base. In base the smell of onion is not detected. तो हमने अनियन के बेस पे किसी सॉल्यूशन को एसिड बताया, किसी को बेस बताया। कैसे बताया कि सॉल्यूशन में डिप किया और अनियन की स्मेल वैसी की वैसी रही तो वो सॉल्यूशन है एसिड। और अनियन को सॉल्यूशन में डिप किया और अनियन की स्मेल डिस्ट्रॉय हो गई तो वो सॉल्यूशन है बेस। दूसरा है वेनिला, जैसे in acid smell remain unchanged और बेस में वेनिला की स्मेल डिस्ट्रॉय हो जाती।